हेलो एवरीवन, आज है 21 ऑफ जुलाई। इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में पेन पेपर भी रखिएगा, जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जाएगा उसे नोट डाउन भी करते रहना है। तो चलिए देखते हैं आज का वर्ड। पहला वर्ड है मॉनिटरिंग। मॉनिटरिंग की बात करें तो यहाँ पे वर्ब की तरह काम कर रहा है। तो वर्ड के साथ साथ हम लोग ये भी देखेंगे कि ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है observe and check the progress और quality of something over a period of time, यानी कि किसी चीज़ को ऑब्जर्व करना, ठीक है, या फिर अगर किसी चीज़ में प्रोग्रेस हो रहा है तो उसको, या किसी चीज़ के क्वालिटी में प्रोग्रेस हो रहा है तो उसको चेक करना। जैसे मान लीजिए कि कोई भी चीज़ है तो over a period of time उसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है, तो अगर वो इंप्रूवमेंट हो रहा है या नहीं उस चीज़ को चेक किया जाता है, दैट इज़ मॉनिटरिंग। तो मॉनिटर, जैसे हम लोग कंप्यूटर की बात कर ले तो मॉनिटर का काम क्या होता है कि उस पर हम लोग देखते हैं सब चीज़, जो भी हम लोग काम करते हैं, जो भी वर्क करते हैं कंप्यूटर पे, मॉनिटर पे देखते हैं। तो मॉनिटरिंग मतलब क्या हो गया, नज़र रखना। तो हमारा नज़र किस पे होता है, मॉनिटर पे होता है, दैट इज़ मॉनिटरिंग। अगर सिनोनिम्स की हम बात करें तो सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, कोऑर्डिनेटेड हो जाएगा, मैनेज हो जाएगा, ऑर्गेनाइज हो जाएगा या फिर स्टैंडर्डाइज हो जाएगा। तो ये सारे सिनोनिम्स हो जाएंगे मॉनिटरिंग के। अब एंटोनिम्स देख लेते हैं, यानी कि ऐसे वर्ड जो इसके जस्ट अपोजिट हैं, तो इनडिफिनिट हो जाएंगे, अनफिक्स्ड हो जाएगा, कंफ्यूज हो जाएगा या फिर डिसअरेंज हो जाएगा। ये सारे अपोजिट वर्ड हो जाएंगे मॉनिटरिंग के। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ये बंदा कोई काम कर रहा है जिसको मॉनिटर किया जा रहा है, यानी कि इस पर नज़र रखा गया है, इस पर ध्यान दिया गया है। सेकेंड वर्ड की बात करें तो सेकेंड वर्ड है इवैक्यूएटिंग, जो कि वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है the act of moving people from a dangerous place to somewhere safe है, यानी कि ऐसा एक्ट, ऐसा कार्य जिसमें हम लोग मूव कर रहे हैं किसी पीप-, लोग को, ठीक है, पीपुल को, जो भी लोग हैं उसे किसी एक डेंजरस प्लेस से जहाँ पे खतरा है। जैसे मान लीजिए कि कोई ऐसा जगह जो बाढ़ पीड़ित हो या फिर भूकंप रहित हो, जहाँ पे ज़्यादा भूकंप आ रहा हो, लैंडस्लाइड हो रहा हो या कहीं पे वार हो रहा हो, ठीक है, तो वहाँ से लोगों को सुरक्षित स्थान पे पहुँचाने को इवैक्यूएटिंग बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, इवैक्यूएटिंग। तो इवैक्यूएटिंग मतलब क्या हो गया, निकास हो गया, यानी कि किसी को निकालना कहीं से अगर वो फंसा हुआ है तो। अगर सिनोनिम्स की हम बात करें तो अपार्टमेंट हो जाएगा, यानी कि सही जगह पे पहुंचाना, कॉन्डो, ड्वेलिंग या फिर हॉल, तो ये सारे सिनोनिम्स हो जाएंगे। एंटोनिम्स की अगर हम बात करें तो इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, तो बिजनेस, इंडस्ट्री या फिर ऑफिस हो जाएगा। तो ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए किसके, इवैक्यूएटिंग के। नेक्स्ट वर्ड है इंश्योर, जो कि वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है make certain that something will occur और बी द केस, यानी किसी चीज़ को सर्टेन कर देना, निश्चित कर देना कि वो चीज़ होगा, तो उसको इंश्योर बोलते हैं, यानी कि सुनिश्चित करना। अगर इसके सिनोनिम्स की बात करें तो सिक्योर हो जाएगा, गारंटी हो जाएगा, वारंट हो जाएगा या फिर सर्टिफाई हो जाएगा। तो ये सारे सिनोनिम्स हो गए, यानी कि ये सिमिलर वर्ड हो गए, जिसका मीनिंग क्या होता है, किसी चीज़ को सिक्योर यानी कि सुरक्षित कर देना, सुनिश्चित कर देना, गारंटी, वारंट, सर्टिफाई।
एंटोनिम्स की बात करें तो इंश्योर का एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, तो हर्ट हो जाएगा, फॉरगेट हो जाएगा, इग्नोर हो जाएगा या फिर इनवैलिडेट हो जाएगा। तो ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए इंश्योर के। यहाँ पे पिक्चर भी देखते रहिएगा वर्ड के साथ साथ, क्योंकि अगर आप वर्ड के साथ साथ पिक्चर देखेंगे तो वर्ड को आसानी से समझ के याद कर पाएंगे। अगला वर्ड है एकोमोडेशन। लास्ट में आई ओ एन आया है, तो जब भी वर्ड के लास्ट में आई ओ एन दिखे वर्ड नाउन की तरह काम करेगा, ठीक है, ये आपको नोट डाउन कर लेना है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है a room, group of rooms और building in which someone may live और स्टे। यानी तो एकोमोडेशन मतलब होता है कि कोई एक कमरा या कमरों का समूह या फिर कोई एक बिल्डिंग जिसमें कोई रहता हो या ठहरता हो, उसको एकोमोडेशन बोलते हैं। तो एकोमोडेशन मतलब क्या हो गया, आवास हो गया। क्या हो जाएगा, आवास। इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा जहाँ कोई आके रहता हो। सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स हाउसिंग हो जाएगा, क्वार्टर्स हो जाएंगे, रूम्स हो जाएगा या फिर चैम्बर्स हो जाएगा। तो ये सारे सिनोनिम्स हो जाएंगे एकोमोडेशन के। अगला एंटोनिम्स देख लेते हैं। तो एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, डिसएग्रीमेंट, अल्टरकेशन, एनिमोसिटी या फिर एंटागोनिज्म। ये सारे अपोजिट वर्ड हो जाएंगे एकोमोडेशन के। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर में कि काफ़ी अच्छा एक रहने का जगह दिखाया गया है। अगला वर्ड दिया गया है एक्सपेक्टेड। एक्सपेक्टेड एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है रिगार्डेड एज लाइकली। इसका इंग्लिश मीनिंग क्या हो जाएगा, रिगार्डेड एज लाइकली, यानी कि अपेक्षित, कोई चीज़ जो अपेक्षित किया गया, एक्सपेक्ट किया गया हो, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आप कोई एग्जाम दे रहे हैं, तो एग्जाम में मान लीजिए हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम है, तो आप जितना लिखेंगे, मान लीजिए कि आप एक्सपेक्ट करेंगे कि मेरा नाइन्टी एट मार्क्स आएगा या फिर नाइन्टी सिक्स आएगा। ऐसे बोलते हैं ना कि मेरा नाइन्टी एट या नाइन्टी सिक्स के बीच में मार्क्स आएगा, तो ये आपका क्या हुआ, एक्सपेक्टेड वैल्यू हो गया कि आप इतना उम्मीद करते हैं कि आएगा, तो उसको ही अपेक्षित बोला जाता है। सिनोनिम्स की अगर हम बात करें तो नॉर्मल, कन्वेंशनल, फैमिलियर या फिर हैबिचुअल हो जाएगा। नॉर्मल, कन्वेंशनल, फैमिलियर या फिर हैबिचुअल। यहाँ पे आप देख रहे होंगे नॉर्मल में ए एल, फैमिलियर में ए एल, कन्वेंशनल में ए एल, हैबिचुअल में ए एल। तो लास्ट में जब भी ए एल दिखे वर्ड क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। एंटोनिम्स की बात करें तो अनअनाउंस्ड, अनहेराल्डेड, अनप्रेडिक्टेड या फिर अनएक्सपेक्टेड, ये सारे अपोजिट वर्ड हो जाएंगे, यानी कि जो चीज़ अनाउंस नहीं किया गया, घोषित नहीं किया गया है। अनहेराल्डेड मतलब जो चीज़ मतलब बताया नहीं गया है, उम्मीद नहीं किया गया। अनप्रेडिक्टेड, प्रेडिक्ट मतलब क्या होता है कि भविष्यवाणी कर देना। अनप्रेडिक्ट मतलब कुछ भी मतलब नहीं प्रेडिक्ट किया जा सके जिसके बारे में, उसको अनप्रेडिक्ट बोलते हैं। अनएक्सपेक्टेड यानी कि जो उम्मीद नहीं किया गया हो। तो I hope आपको वर्ड समझ में आ गया होगा। आइए बढ़ते हैं होमवर्क की तरफ। तो होमवर्क में आपको यही बोलते हैं कि जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जाता है उससे कोशिश कीजिए सेंटेंस बनाने का। अगर आप उसके सेंटेंस बनाते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। प्रेडिक्टेड, देखिए अभी अनप्रेडिक्टेड का बात कर रहे थे, प्रेडिक्टेड आ गया। प्रेडिक्टेड की बात करें तो वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है to say that something will happen in the future, यानी कि ये बोलना कि कुछ फ्यूचर में जो होगा उसको पहले ही बता देना, भविष्यवाणी कर देना, ठीक है। जैसे आप लोग क्रिस मूवी देखे होंगे, क्रिस मूवी में जो ऋतिक रोशन एक कंप्यूटर बनाता है जिस पे वो हाथ रखने के बाद वो बता देता है कि आपके साथ आगे क्या होने वाला है, तो वो प्रेडिक्ट कर देता है आपका फ्यूचर।
तो प्रेडिक्शन मतलब क्या हो गया, भविष्यवाणी। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो कंक्लूड, इनविजन, फोरकास्ट या फोरसी। फोर मतलब क्या होता है, पहले, तो जिसको हम लोग पहले ही कास्ट कर दे, पहले ही देख ले। इनविजन यानी कि जो पहले का विजन हम लोग देख ले कि क्या होने वाला है, उसको प्रेडिक्टेड बोलते हैं। तो ये सारे सिमिलर वर्ड हो गए। अब एंटोनिम्स देखते हैं, यानी कि अपोजिट वर्ड, तो इग्नोर, कैलकुलेट, डिसबिलीव या फिर मेजर, ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए प्रेडिक्टेड के। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पिक्चर थोड़ा सा फनी है कि ये कोई ऐसा मशीन यूज कर रहा है जो अब प्रेडिक्ट कर देगा भविष्यवाणी को। अगले वर्ड की बात करें तो अगला वर्ड है सिग्निफिकेंट। सिग्निफिकेंट एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है in a sufficiently great और important way as to be worthy of attention. मतलब कोई चीज़ जो क्या हो, काफ़ी ग्रेट हो सफिशिएंटली या फिर इम्पोर्टेंट हो, जिसे मतलब अटेंशन देना जरूरी हो, that is significant. तो सिग्निफिकेंट मतलब होता है कोई चीज़ जो काफ़ी हो, महत्वपूर्ण हो, ठीक है, काफ़ी हो या फिर महत्वपूर्ण हो, तो उसको सिग्निफिकेंट बोलते हैं। अगर सिनोनिम्स की हम बात करें तो नोटेबली, जिसे लोग नोट करें, रिमार्केबली, देखिए लास्ट में एल वाई आ रहा है तो एल वाई की बात करें तो एल वाई अगर नाउन के साथ आए तो वो एडजेक्टिव की तरह काम करता है, और एल वाई अगर एडजेक्टिव के साथ आए तो वो एडवर्ब का काम करता है। तो ये चीज़ आपको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे इंपॉर्टेंटली, सीरियसली, तो ये सारे क्या हो गए, सिनोनिम्स हो गए, ठीक है। लास्ट में एल वाई आया है तो आपको बता दिए एल वाई एडजेक्टिव और एडवर्ब दोनों का सफिक्स होता है। एंटोनिम्स की बात करें तो स्लाइटली, डाउटफुली, अपेरेंटली या फिर सुपरफिशियली, ये सारे क्या हो जाएंगे, एंटोनिम्स हो जाएंगे। अगले वर्ड की बात करें तो अगला वर्ड है एडिक्वेट। एडिक्वेट की बात करें तो एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है सेटिस्फैक्ट्री और एक्सेप्टेबल इन क्वालिटी और क्वांटिटी। कोई चीज़ जो सेटिस्फैक्ट्री हो, जिसे मतलब सेटिस्फाई हो जाए लोग और उसे एक्सेप्ट कर ले, स्वीकारनीय हो, that is adequate. तो एडिक्वेट मतलब होता है कोई चीज़ जो इनफ हो, पर्याप्त हो, ठीक है, और सफिशियंट अमाउंट में अवेलेबल हो, तो उसको बोलते हैं एडिक्वेट। तो पर्याप्त इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की अगर हम बात करें तो एक्सेप्टेबल, लास्ट में बी एल ई, कैपेबल, लास्ट में B L E, competent, decent, ये सारे सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो बी एल ई की बात कर रहे थे तो बी एल ई क्या होता है, एडजेक्टिव सफिक्स होता है, ठीक है, ये भी नोट डाउन कर लीजिएगा। एंटोनिम्स की बात करें तो इनएडिक्वेट जो यानी कि अपर्याप्त हो, इनअप्रोप्रिएट जो अप्रोप्रिएट नहीं हो, इनकेपेबल जो असक्षम हो, इनकॉम्पिटेंट, ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए किसके, तो एडिक्वेट के। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है इंस्पेक्टेड, जो कि एक वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है to look at something closely और इन ग्रेट डिटेल। तो इंस्पेक्टेड मतलब होता है किसी चीज़ को ध्यान से क्लोजली और डिटेल में देखना, ठीक है, यानी कि निरीक्षण करना, किसी चीज़ का जांच करना। सिनोनिम्स की हम बात करें तो एग्जामिन, किसी चीज़ को परखना, स्कैन करना, स्क्रूटिनाइज करना या फिर ऑडिट करना। अगर एंटोनिम्स की बात करें तो इग्नोर मतलब कोई चीज़ जिससे आया इग्नोर कर दो, चलो हटाओ, उसको ध्यान नहीं देना, ठीक है। नेग्लेक्ट मतलब ही क्या होता है, इग्नोर कर देना, ध्यान नहीं देना। ओवरलुक मतलब ऊपर झापर से देख लेना। आंसर, ये सारे क्या हो जाएंगे, एंटोनिम्स हो जाएंगे। अब पिक्चर देखिए, पिक्चर में किसी यहाँ पे ये मैकेनिक्स है जो क्या कर रहा है, किसी चीज़ को ध्यान से देख के बना रहा है, ठीक है। तो क्या कर रहा है, निरीक्षण कर रहा है कि कोई गड़बड़ी तो नहीं है। तो आई होप आपको सारे वर्ड समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट और आज के सेशन का लास्ट वर्ड है कॉर्पोरेशन, लास्ट में आई ओ एन। तो आई ओ एन क्या हो गया, नाउन हो गया। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है ए लार्ज कंपनी और group of companies authorise to act as a single entity and recognise as such in law. यानी कि कोई एक बड़ा कंपनी या कंपनी का ग्रुप जो काम कर रहा है एक सिंगल एंटिटी के लिए, उसको बोलते हैं कॉर्पोरेशन, यानी कि निगमों, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की हम बात करें तो कंपनी, फर्म, बिजनेस या फिर कंसर्न हो जाएगा। एंटोनिम्स की बात करें तो एंटोनिम्स नॉन कमर्शियल, अनमार्केटेबल, अनसेलेबल या फिर अनकमर्शियल, ये सारे एंटोनिम्स हो जाएंगे। तो आई होप आपको सारे वर्ड क्लियर हो गए होंगे। तो आज के लिए इतना ही। आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।